student next नमारा question है why does the element of group 4 6a other than oxygen show more than 2 oxidation state question को समझे है कहता है group 6a के जो element है वो सिवाए oxygen के oxygen जो है यह plus 2 या minus 2 oxidation state शो करता है अमोमन तो minus 2 शो करता है लेकिन ओ F2 में plus 2 भी शो करता है commonly यही है दो oxidation state शो करता है बाकी जो element है वो कहता है दो से ज्यादा oxidation state शो करते है ऐसा क्यों है ऐसा इसलिए है कि अगर हम electronic configuration करें है तो अगर oxygen का atomic number देखें तो oxygen का atomic number जो है वो 8 है इसके पहले shell में 2 और दूसरे shell में 6 अलेक्टा यानि इसका वैलेंस shell जो है यह दूसरा वैलेंस shell इन्वाल हो रहा है बांडिंग में अगर हम shells की बात करें तो पहले shell में हमोन एक sub shell होता है S और दूसरे shell में 2 होते है S और P इसी तरह से अगर एक element है जैसे sulfur है यहां पर इन्वालव नहीं है अगर हम बात करें sulfur की या इससे ऑनवर्ड जो भी group के दूसरे element है जैसे इस group में oxygen है sulfur है selenium है telorium है और polonium है यह इस group के element है इसमें oxygen के पास जो oxygen के जो six valence electron है वो दूसरे shell के अंदर है और दूसरे shell में S और P आर्बिटल इन्वाल होते हैं लेकर हम sulfur की बात करें तो इसके पहले shell में 2 दूसरे में 8 और तीसरे में 6 electron है अब इसका तीसरा जो shell है वो इन्वाल है bonding में देखेंगे पहले shell में एक orbital होता है सिर्फ S दूसरे में 2 होते हैं S और P और तीसरे में 3 होते हैं S P और D जब हम नीचे जाएंगे तो हमारे पास हर shell के अंदर D orbital इन्वाल होना शुरू हो जाएगा जबकि oxygen के पास सिर्फ P orbital इन्वाल होता है इसके पास जा है वो D और F orbital इसके electronic configuration में इन्वाल है नहीं होते बांड बनाने के दिए तो कुछ यूँ बन जाता है कि oxygen की जो electronic configuration है उसमें अमोमन D orbital इन्वाल नहीं होते जैसे अगर हम oxygen की electronic configuration करें तो 1S2, 2S2 और 2P जो है 4 है इसकी electronic configuration और अगर sulfur की करें तो 1S2, 2S2, 2P, 6 और 3S2, और 3P, 4 लेकिन 3D इसके पास है खाली है अब होता क्या है अब oxygen के जो electron है सिर्फ P orbital वाले वो bonding में हिस्सा लेते हैं जबकि इसमें क्या होता है sulfur हो या इससे onwards जो भी नीचे ये element है इनमें D orbital भी bonding में इन्वाल हो जाता है जब D orbital bonding में इन्वाल हो जाएगा तो वो एक से ज्यादा oxidation state शो करते हैं जैसे यहाँ पर मैंने possibilities लिखे हैं जैसे sulfur की electronic configuration है नियान के बाद 3S2, 3P4 और 3D0 है अब sulfur यहाँ पर देखें मुखलिफ oxidation state शो करेगा एक sulfur नहीं है बाकी भी element इसी ग्रूप के ऐसे हैं सिवाए oxygen के तो यहाँ पर इसकी electronic configuration है 3S2, S में 2 electron है और 3P, 3P जो है इसमें 4 है अब इन 4 electron हो में से 2 electron pair हैं जबके 2 electron unpaired हैं यह जो 2 unpaired electron हैं सिर्फ यह दो बादिंग में हिस्सा लेते हैं इसलिए यहाँ पर यह प्लस 2 oxidation state शो करता है जब सिर्फ यह तोनों electron bonding में हिस्सा लेने जैसे oxygen है इस तरह से अगर हो रहा है तो फिर तो यह प्लस 2 oxidation state शो करता है अब देखें sulfur जो है वो कितने oxidation state शो कर रहा है लेकर अगर उसके इस तरह से जो है कुछ हो जाए कि यह जो पी electron है यह यहाँ से jump करके d orbital में दाखिल हो जाए इस तरह से जैसे यहाँ पे दिया हुआ है तो 2s2, 3p, 3 अब यहाँ पे यह तीन electron unpaired है और एक unpaired electron यहाँ पे d orbital में दाखिल हुआ है जबके यह d orbital वाली possibility oxygen के पास है ही नहीं जब एक electron d orbital में दाखिल हुआ तो अब sulfur के पास कितने unpaired electron है 1, 2, 3 और 4 अब इसके पास 4 unpaired electron है और यही 4 के 4 unpaired electron band में हिस्सा लेते हैं इसलिए यह plus 4 oxidation state यह वो शो करेगा जब d orbital में एक electron दाखिल हो रहे है इसी तरह से कुछ इस तरह भी हो सकता है कि यहा एक पी electron तो दाखिल हुआ था पहले यहां से यहां से एक electron यहां d orbital में आ गया इसी तरह से एस से भी एक electron यहां से निकल के यहां d orbital में आ जाए है तो हमारे d orbital के अंदर दो electron आ जाएंगे और अब कितने unpaired electron है दो d में है unpaired है इसी तरह से 3p में unpaired है और एक 4 में unpaired है त तो sulfur जो है यहाँ पर 6 oxidation state भी show कर सकता है, मुक्तसर यह कि चुक्के बाकिया elements के अंदर P S और P orbital के लावा D orbital भी क्या करते हैं, इन्वाल हो जाते हैं bonding में, इसलिए यह oxidation state जो है, एक से, दो से ज़यरा oxidation state show कर सकते हैं, जैसे sulfuric acid में H2SO4 में sulfur का oxidation state plus 6 होता है, जैसे H2S में sulfur का oxidation state minus 2 होता है, जैसे और भी इस तरह से जैसे SO3 में, SO2 में, SO2 में sulfur का oxidation state plus 4 होता है, दखें, कितने oxidation state जो है sulfur show कर रहा है, तो दो से ज़यरा oxidation state show कर रहा है, उसकी वज़ा यह है कि sulfur के d orbital भी bonding में हिसा लेते हैं और oxygen में यह चीज नहीं है अब कैसे लिखेंगे oxygen commonly show two oxidation states ie plus two और minus two while other elements of group show plus two minus two plus four plus six oxidation state तो इतने सारी oxidation state show कर सकते हैं बाकी elements अच्छा जी यहाँ पे plus two सिर्फ OF2 में oxygen show करता है सिर्फ OF2 में oxygen का oxidation state plus two होता है बाकी हर जगा minus two है इवनके oxygen कहीं पे half oxidation state भी super oxides में show करता है और बार oxides में minus one oxidation state भी उसका होता है minus half oxidation state super oxides में होता है तो यहाँ पे plus two oxidation state show कर रहा है क्योंके fluorine की electronegativity oxygen से ज्यादा है तो अब reason क्या है कि oxygen जो है सिर्फ दो oxidation state show करता है जबके बाकी element इस group के दो से ज्यादा oxidation state show करते है oxygen does not involve d orbitals in bonding oxygen के d orbitals bonding में हिस्सा नहीं लेते while other elements involve 3d and 3s orbitals in bonding वो अपने 3d और 3s orbital को भी even के bonding में हिस्सा जो है वो इनके 3s और 3d orbital भी bonding में involved हो जाते है जैसे यहाँ पे देखें यह 3s अच्छा जी 3s orbital के electron भी यहाँ पे unpaired हो गया है तो यहाँ पे यह 3s 3s orbital भी bonding में involved है और 3d orbital भी bonding में involved है और अब क्या है in burning and show plus 4 and plus 6 oxidation state इसकी वज़ाए से फिर plus 4 and plus 6 oxidation state शो करते हैं मैंने आपको sulfur की यहाँ पे example समझा दी है अब आप इसको note कर सकते हैं